हर्बल हेल्थ केर में आपका स्वागत है भोजन का सही उदेश्य मनुष्य को जीवित रहने के लिए वायू और जल के बाद सबसे अधिक आवशक है भोजन मनुष्य का भोजन कैसा होना चाहिए उसका क्या उदेश्य है क्या हो कितना हो इस पर ध्यान देना अति आवशक है भोजन से मनुष्य का उदेश्य मात्र पेट भरना स्वास्त्य प्राप्ति या फिर केवल स्वाद की पूर्ति करना ही नहीं बलकि भोजन ऐसा होना चाहिए जिससे हमें मानसिक वा चारित्रिक विकास भी मिलें। आहार का हमारे आचार, विचार और वेवार से बहुत गहरा संबंध होता है। प्राचीन कहावत है जैसा खाए अन वैसा बने मन। यह कहावत आज भी उतनी ही सत्य है। मन।श्य की विभिन परकार के भोजन के प्रतिरूची उसके आचरन वा चरित्र की पहचान कराती है। अते हमारा भोजन ऐसा होना चाहिए जो शारेरिक, नैतिक, वा मानसिक, अध्यात्मिक उन्नती देने वाले और स्ने, प्रेम, दया, अहिंसा, शांती, आधी गुणों को बढ़ावा दे। मनुष्य के भोजन में शरीर को शक्ती पुष्टी देने वाले वा गर्मी बनाई रखने वाले पदार्थ, प्रोटीन, शरकरा, विटामिन्स, खनी, वसा, आधी पदार्थ, उचित, अनुपात वा प्रियाप्त मात्रा में होने चाहिए ताकि शरीर में अच्छी पूरी तरह से बदल जाते हैं, यानि जिस प्रकार सांप हर छे महिने में अपनी खाल या स्किन को बदलता है, ठीक उसी प्रकार छे वर्ष में हमारे शरीर के भी पूरे सेल्स और टिशूज पूरी तरह से बदल जाते हैं, इन सभी टिशूज या सेल्स की क्वालिटी सिर् इसे शरीर में रोगों का प्रतिरोध करने की क्षमता वा शरीर से व्यर्थ के पदार्थ मल तथा बचे कुछे हानी कारक तत्वों को बाहर निकाले में रुकावट ना हो। भोजन में रोग को बढ़ाने वाले स्वास्थे नाशक वा उतेजना कारी तत्व ना हो क्योंकि ऐसे तत्व मानसिक संतुलन को बिगार कर आवेगों को जनम देते हैं जिससे स्वास्थे गिरता है। प्रकृती ने मनुश्य के भोजन के लिए अनेकों पदार्थ अनाज, फल, साग, सबजी, मेवे, इत्यादी उत्पन किये हैं जिनमें सभी परकार के पोश्टिक तत्व प्रयाप्त मात्रा में होते हैं। अपनी आर्थिक स्थिती के अनुसार ही सस्ता वा महंगा या मौसम के अनुसार संतुलित और पोश्टिक शाका हारी भोजन तयार किया जा सकता है। पलकी रोगों से बचाओ करने की पूरी पूरी क्षमता परदान कर हमारी स्वास्थे समय और पैसे को भी बचाता है धन्यवाद दोस्तु